कि ह HOW हलो एफिर्वन दिस इज शर्मिल आगरवाद हमारी फ्रस्ट और सजब्सक्राइक किंगे 오래lor ओगिए फींट रास में हमने राइन अट देखे सेट क्यास में हमने लाइन्ट और करसे अबजेक्त बनाए जो फ्रट क्लास में हमने curve lines वगेरा देखे अब इन सब object का यूज़ करके हमें अलग-अलग shapes या फिर अलग-अलग designs हम कैसे बना सकते हैं ये देखना है जो भी हमने basic चीज़े देखी हैं lines वगेरा उनका ही यूज़ करके हमें fourth class में object create करने हैं जैसे की ये circle then line yeah slant line then yeah all then yeah curve line yeah standing line इन सब अबजेक्ट इन सब अबजेक्ट का यूज़ करके हमें अलग-अलग shapes create करने हैं जैसे की first हम curve line यूज़ करेंगे ये इस स्टैंडिंग लाइन का यूज़ होगा इसमें then curve line ये हमने flag बना लिया है curve line का यूज़ करके अब हम all का use करेंगे इस तरीके से half circle मैंने आपको last tutorial में दिखाया था इसे थोड़ा सा curve कर लेंगे then curve lines ये हमने दिया बना लिया है then ये half circle का use करके आपको मैंने last वीडियो में बताया था half circle उसका use किया है इस तरीके से ये हमने एक fruit की slice बनाई है ऐसे then अब हम slant line का use करेंगे ये मैं reference ले रही हूँ plus sign का इस तरीके से slant line ये ये हाफ सर्कूल ये हमने kite का shape create किया है ये से देन यह स्लिपिंग लाइन देन को ऐसे है इस तरीके से हम केंडल बना रहे है इन सब इन सब यह शेप बनाने के लिए हमने सारी बेसिक को लाइन बेसिक जो भी हमने देखा था फर्स सेकेंड थर्ड क्लास में उनका ही यूश किया है हमारे केंडल बनके रेडी है इस तरीके से यह सारे अबजेक्ट बेशिक शेप से ही बने है एक और एक्जांपल में आपको दिखाती हूँ यह कव लाइन स्पीड से यह कव लाइन दिन इसको ऐसे यहाँ पर जॉइंट कर दो यह मैंगो बन गया इस तरीके से मैं आपको एक और एक्जांपल बताती हूँ कर लाइन का यूश किया है यह हम पत्ति का शेप क्रियेट कर रहे है इस तरीके से मिशारे से हमने जो फर्स सेकंड थर्ड क्लास में देखे है उनका ही यूश करके क्रियेट किये गए है आपको फाई फूर्ट्स और फाई वेज़ेटेबल के से शेप क्रियेट करना है इन्ही ऑबजेक्ट का यूश करके फॉर एक्जाम्पल मैं आपको एक वेजेटेबल का शेप क्रियेट करके दिखाती हूँ कॉव लाइन यह मैंने लेडी फिंगर बनाए है इस तरीके से आपको फाइफाइफ फ्रूट्स अन वेजेटेबल के शेप्स क्रियेट करके मुझे सेंड करने है इन सभी अबजेक्टा यूज करके आप इनकी प्रैक्टिस करो